Hello friends, this is Chetan. News ये है कि रिसेंटली भारत ने अपने बैलिस्टिक मिसाइल्स डिफेंस सिस्टम का सफलतापूर्वक परीक्षण कर लिया। भारत की ये मिसाइल 5000 किलोमीटर रेंज वाली मिसाइल को आसानी से डिस्ट्रॉय कर सकती है। बहुत ही बड़ी ये न्यूज है क्योंकि इस मिसाइल ने भारत की स्वदेशी रूप से विकसित उस क्षमता का, उस ताकत का प्रदर्शन किया है जो किसी दुश्मन देश की मिसाइल को तबाह कर सकती है। डिफेंस मिनिस्ट्री की तरफ से ये कहा गया कि इस टेस्ट ने अपने सारे गोल पूरे कर लिए, जिससे भारत की network centric warfare weapon system की इफेक्टिवनेस प्रूव हो गई, यानी नेटवर्क केंद्रित युद्ध हथियार प्रणाली की प्रभावशीलता साबित हो गई। समझेंगे क्या है पूरी न्यूज, इस मिसाइल के बारे में जानेंगे कि ये कितनी खतरनाक है, भारत ने इसका परीक्षण कैसे किया, साथ में ये भी समझने की कोशिश करेंगे कि चीन और पाकिस्तान के लिए ये बुरी खबर क्यों है। कहानी कुछ ऐसी है कि डीआरडीओ ने बैलिस्टिक मिसाइल डिफेंस सिस्टम के सेकेंड फेज की टेस्टिंग के लिए प्लान बनाया, क्योंकि जब हम किसी मिसाइल की टेस्टिंग करते हैं तो अलग-अलग फेज में इसकी तैयारी की जाती है। मिसाइल की टेस्टिंग बालासोर के चांदीपुर इंटीग्रेटेड टेस्टिंग रेंज से की जानी थी और इसके लिए डीआरडीओ ने 10 गांव के करीब 10,000 से ज्यादा लोगों को दूसरी जगह शिफ्ट करवाया, क्योंकि बात सिर्फ लॉन्चिंग की नहीं थी, बात इंटरसेप्ट करने की भी थी कि हम कैसे किसी मिसाइल को हवा में मार गिरा सकते हैं। करीब चार बजकर बीस मिनट पर एक टारगेट पृथ्वी टू मिसाइल लॉन्च की जाती है, जो कि दुश्मन की मिसाइल्स की ठीक नकल होती है। जैसे ही पृथ्वी टू बंगाल की खाड़ी में जाती है, ठीक उसी वक्त भारत के रडार सिस्टम ने इसके बारे में पता लगाया और इंटरसेप्टर सिस्टम एक्टिव हो गया। इसके बाद भारत की इस एडी मिसाइल, जिसे एंडो एटमॉस्फेरिक कहा जा रहा है, वो लॉन्च की जाती है और इसने टारगेट का पीछा करते हुए उसे वही मार गिराया। एडी मिसाइल के दो वेरिएंट हैं, एडी वन और एडी टू। भारत की ये endo atmospheric missile intermediate range ballistic missiles, जो कि मिड रेंज की मिसाइल होती है, उन्हें आसानी से खत्म कर सकती है। देखिए, रेंज के हिसाब से बैलिस्टिक मिसाइल्स नॉर्मली चार तरह की होती है। शॉर्ट रेंज बैलिस्टिक मिसाइल्स, जिनकी रेंज 1000 किलोमीटर के आसपास होती है। फिर होती है मीडियम रेंज बैलिस्टिक मिसाइल, इनकी रेंज 1000 किलोमीटर से 3000 किलोमीटर तक होती है। फिर आती है इंटरमीडिएट रेंज बैलिस्टिक मिसाइल्स, इनकी रेंज 3000 से 5500 किलोमीटर तक होती है। फिर आती है इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल्स, जिसे हम आईसीबीएम कहते हैं, इनकी रेंज 5500 किलोमीटर से ऊपर तक होती है। और भारत ने जिस एडी Interceptor Missile सिस्टम का परीक्षण किया वो इंटरमीडिएट रेंज बैलिस्टिक मिसाइल को टारगेट करती है, जिसकी रेंज 3000 से 5000 किलोमीटर के आसपास होती है। ठीक है, यहाँ पर एक बात और ध्यान देने लायक है कि जो एंडो एटमॉस्फेरिक मिसाइल्स होती है वो सिर्फ 100 किलोमीटर की ऊंचाई तक अपना काम करती है।
वही जो एक्सो एटमॉस्फेरिक मिसाइल्स होती है, वो पृथ्वी के वायुमंडल के ऊपरी भाग में जाकर काम करती है। ये इमेज देखिए, ये वाला एरिया पूरा एंडो एटमॉस्फेरिक कहलाता है और ये वाली आप पूरी जो जगह देख रहे हैं, इसे हम एक्सो एटमॉस्फेरिक जोन कहते हैं। और भारत ने सेकंड फ़ेज़ में जिस एडी मिसाइल का परीक्षण किया है, वो एंडो-atmospheric मिसाइल है, जो कि डोमेस्टिकली डेवलप्ड है, यानी स्वदेशी रूप से विकसित है। इसमें टू स्टेज सॉलिड फ्यूल का यूज किया जाता है और इसे ग्राउंड से लॉन्च किया गया। भारत के रक्षा मंत्रालय की तरफ से ये कहा गया है कि इस Interceptor Missile टेस्ट ने भारत की network centric warfare weapon system की इफेक्टिवनेस को प्रूव कर दिया। लेकिन ये network centric warfare weapon system आखिर है क्या? देखिए, ये एक तरह की डिफेंस स्ट्रेटेजी है जो बैटल फील्ड में advance information and communication technology को यूटिलाइज करती है। ये strategy information sharing and collaboration के थ्रू हमारे जो मिलिट्री ऑब्जेक्टिव होते हैं उन्हें अचीव करने का प्रयास करती है। इसमें sensors, shooter, command and control nodes एक नेटवर्क के थ्रू इंटरकनेक्टेड होते हैं जो कि रैपिडली और इफेक्टिवली रिस्पॉन्स करते हैं खतरों को देखते हुए। बड़ा सवाल ये है कि इस Interceptor Missile सिस्टम के हमारे लिए क्या मायने हैं। देखिए, सबसे बड़ी बात जो आप देखेंगे कि हमने इसे स्वदेशी रूप से विकसित किया है, जो इस बात को प्रूव करती है कि हम डिफेंस सेक्टर में आत्मनिर्भर बन रहे हैं। ये Interceptor Missile हमारे नेटवर्क सेंट्रिक वॉरफेयर सिस्टम को और मजबूत करती है। ये टेस्ट हमारी राष्ट्रीय सुरक्षा के लिहाज से काफी अहम है, क्योंकि इसका काम ही यही है कि दुश्मनों की बैलिस्टिक मिसाइल्स को तहस नहस करना। ये Interceptor Missile हमारे एयर डिफेंस सिस्टम को और सपोर्ट करेगी, जैसे कि इसराइल के लिए आयरन डोम करता है, अमेरिका के लिए थार्ड सिस्टम करता है, और भारत के पास जो S four hundred air defence system है उसके बर्डन को भी कम करेगी। इंटरसेप्टर्स मिसाइल्स हमारे क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर को प्रोटेक्ट करने में अहम भूमिका निभाती है। हमारे मिलिट्री एसेट्स, पॉपुलेशन सेंटर, हमारे जो इकोनॉमिक एसेट्स होते हैं, इन सभी को बैलिस्टिक मिसाइल्स के खतरों से बचाती है। इसके अलावा ये टेस्ट भारत की धमक को और बढ़ाता है, दुश्मनों में एक डर पैदा करता है कि कहीं ना कहीं चीन और पाकिस्तान भारत पर अगर बैलिस्टिक मिसाइल फायर करेंगे तो उन्हें रास्ते में ही खत्म कर दी जाएगी। सो आज के लिए इतना ही। Thank you.